गुड आफ्टरनून भाई सभी को एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel anatomy wale guruji में। कौन-कौन जुड़ चुका है जी हमारे साथ? आवाज़ क्लियर है जी? एक बार कंफर्म कर दे। Good afternoon Lakhan, Vishnu, Rakesh, hello Ashu, hello Mahesh, hello Lakshmi Narayan ji. Group में एक बार मैसेज डाल दें सभी को ताकि सारे एक साथ जुड़ जाए। लखन, कृष्णा, ओके जी, आ जाइए भाई सारे। आज तो एक बेहतरीन शुरुआत अपन करने वाले हैं RESPIRATORY SYSTEM की। जब भी एक नए टॉपिक की शुरुआत होती है तो एक अलग सा एक्साइटमेंट रहता है कि हमें क्या सीखने को मिलेगा, कैसा टॉपिक होगा, किस तरीके से हम आगे की तरफ बढ़ेंगे, सारी बातें करेंगे, वन बाय वन करके करेंगे। और हमारा तो वो शुरुआत से ही एक ही तरीका रहा है कि जी कोई भी टॉपिक पढ़ाएँ उसको बेसिक से दे, बिल्कुल जीरो लेवल से। बच्चा चाहे कैसा भी है, आप लोग कहते हो खुद से ही कि सर इंटेलिजेंट बच्चे होते हैं, कमजोर बच्चे होते हैं, कोई इंटेलिजेंट कमजोर नहीं होता। बस मेहनत करने की बात है, थोड़ा सा समझने की बात है, अपने आप को सिटिंग पावर देने की बात है। जब तक आप अपनी सिटिंग पावर देंगे, अच्छे से पढ़ेंगे, तो ही सारी चीजें एक साथ गेन कर सकते हैं। फिर क्या इंटेलिजेंसी और क्या फिर वीकनेस, राइट। वो कहते हैं ना कि पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया, राइट। तो वही बात अपन करने जा रहे हैं। क्यूरियोसिटी आपके अंदर होनी चाहिए हर एक नए टॉपिक की शुरुआत से पहले। इवनिंग के बैच में हमने इम्यून सिस्टम स्टार्ट कर रखा है भव्या मैडम के द्वारा, और इसके साथ नर्वस सिस्टम की भी शुरुआत हो चुकी है, दो से तीन लेक्चर हो चुके हैं अभी तक। अभी मॉर्निंग के टाइम अपन ने RESPIRATORY SYSTEM स्टार्ट किया है, आज ही अपन शुरू करने वाले हैं। बेसिक और जीरो लेवल से बातें करेंगे और टॉप लेवल तक आपको पूरा RESPIRATORY SYSTEM बताएँगे, बहुत ही इजी गोइंग के अंदर। ठीक है लक्ष्मी नारायण नमस्ते, पीयूष, साक्षी, मनीष, क्या बात है, बहुत सारे बच्चे हमारे साथ जुड़ चुके हैं जी। थोड़े से दो चार बच्चे और आ जाओ, फिर उसके बाद अपन स्टार्ट और कर देते हैं टॉपिक को बढ़िया ढंग से। <laughs> बिल्कुल बच्चों सिंह ने कहा जी सर को एटीपी चाहिए, बिल्कुल आप अपनी एटीपी जारी रखें। और एटीपी का मतलब है लाइक्स की संख्या में कमी ना हो किसी भी तरीके से, और ये लाइक्स की संख्या में कमी होगी तो यहां पे फिर जोर पड़ेगा, देख लेना भाई। Good afternoon Rani Pandit, okay तो करें टॉपिक को स्टार्ट, बिल्कुल बेसिक से RESPIRATORY SYSTEM। जैसे कि ये सिस्टम ही अपने आप में ऐसा मानते हैं कि सर ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, शुरू में तो समझ में आता है, बाद में नहीं आता, पता नहीं क्या चलता है इसमें। कभी तो बोलते हैं ब्रीदिंग हो रही है, कभी रेस्पिरेशन हो रहा है, कभी मैकेनिज्म कुछ और ही चल रहा है, अलग-अलग बातें हैं, बहुत ही आराम से करेंगे, एकदम धीरे-धीरे, कहीं कोई जल्दीबाजी नहीं है। Hello Rahul, hello R K, Rajat, क्या बात है रजत साहब आप जुड़ चुके हैं हमारे साथ। हेलो चंदन, बहुत सारे बच्चे जुड़ चुके हैं जी।
टॉपिक स्टार्ट करना बनता है, आपका एक भी मिनट वेस्ट किए हुए अपन टॉपिक पे आते हैं। टॉपिक का नाम है रेस्पिरेशन, RESPIRATORY SYSTEM. पहले कुछ जनरल सी बात करते हैं, बहुत ही साधारण सी बात करते हैं ताकि आप और मैं एकदम एक साथ इंटरेक्ट हो पाए। आपने सुना होगा कि जब हमारे ऑल ओवर इंडिया की बात करता हूं मैं, इसको एकदम आप लोग सीरियसली ना लें, बस एक फनी मोड में लें और बिल्कुल सच भी कहूंगा, एकदम सच कहूंगा। आप लोग डॉक्टर के पास पहुंचते हैं, कभी सांस में तकलीफ होती है, हेलो टिंकू सैनी, तो जब भी आप लोगों की बात आती है, आप लोग कहते हैं कि डॉक्टर के पास पहुंचते हैं, डॉक्टर बोलते हैं कि सर आ, मुझे ये सांस से रिलेटेड ये प्रॉब्लम हो रखी है, वो हो रखी है, तो डॉक्टर बोलते हैं कि भैया इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन करो, सांस को अंदर खींचो, सांस को बाहर निकालो अपने फोर्सफुली तरीके से। तो अपन लोग क्या बोलते हैं डॉक्टर को, डॉक्टर तो बकवास कर रहा है जी, डॉक्टर सही बात नहीं कर रहा, डॉक्टर की बात नहीं माननी होती है। फिर बोलते हैं क्या यार सांस को अंदर लो, सांस को बाहर निकालो, इससे कुछ होता है क्या? इससे कुछ नहीं होता। आप लोग बाहर आते हो, टेलीविजन चैनल पे योग गुरु बैठे हैं, योग भी अपने आप में एक बड़ा साइंस का एक बहुत ही गजब का एक अपने लिए संसाधन है, सोर्स है एक योग, जिससे अपन बहुत सारी चीज़ें सीख लेते हैं। तो बाबा लोग जैसे रामदेव बाबा और कहते हैं कि भैया अनुलोम विलोम करो, हाँ बाबा जी सही कह रहे हैं। तो बच्चों डॉक्टर भी तो वही कह रहा था, डॉक्टर ने क्या कहा था, इंस्पिरेशन करो, एक्सपिरेशन करो, और बाबा ने क्या कहा, अनुलोम विलोम करो। कोई फर्क है क्या इन चीजों में? सांस को अंदर लेना है, सांस को बाहर छोड़ना है, कोई फर्क नहीं है, दोनों एक ही तो चीज है। तो बस फर्क इस बात का है कि हमारी सोच का फर्क है, हम अपनी सोच को थोड़ा सा बढ़ा के नहीं चलते, हम विश्वास कर लेते हैं जिसने जैसा कहा ठीक है। जो एलोपैथी होती है वो एक अपने आप में ब्रॉड है। मैं ये नहीं कह रहा कि योग गलत है, योग बहुत बढ़िया है, आपको हमेशा करना चाहिए, सुबह से उठ करके डेली का रूटीन बनाना चाहिए। बट मैं एक बात और विश्वास की कर रहा हूं कि हम लोग किस बात पे यकीन करना ज्यादा पसंद करते हैं। अनुलोम विलोम पे यकीन करते हैं, नाक को यूं बंद किया, सांस को अंदर खींचा, फिर सांस को बाहर निकाला, अनुलोम विलोम। डॉक्टर ने कहा इंस्पिरेशन करो, एक्सपिरेशन करो, सांस को अंदर लो, बाहर खे-, बाहर खींच दो, बस यही तो कहा। तो यहीं से शुरुआत हमारे RESPIRATORY SYSTEM की टॉपिक की। <laughs> ठीक है जी, अनुलोम विलोम, खेमराज, साक्षी और बाबा में फर्क है सर, <laughs> डॉक्टर और बाबा में बिल्कुल जी साक्षी आपने सही लिखा। तो यकीन करें, अपनी बातों पे यकीन करें, सच का सामना बिल्कुल करें हमेशा। वेल ट्रूथ क्या है, एक साइंस के स्टूडेंट को हमेशा समझना चाहिए। एक्चुअल वर्ड्स क्या हैं, उस वर्ड को समझना जरूरी है। उसी वर्ड को लेकर के टॉपिक की शुरुआत कर रहा हूं, दैट इज द रेस्पिरेशन। हम लोग कई बार, हम जब छोटे थे, छोटे थे तब हमसे पूछते थे कि भैया सांस कैसे लेते हो? जी नाक से लेते हैं, स्पष्ट डायरेक्ट बोलते हैं सर जी नाक से सांस लेते हैं। नाक से सांस कैसे ले सकते हो? छोटे बच्चों से आज भी हम ये क्वेश्चन करते हैं ना कि सांस कहां से लेते हो? जी नाक से लेते हैं। वो ये थोड़ी ना कहेगा जी फेफड़ों से ही लेते हैं।
बचपन में आप लोग आ, हिंदी में पढ़ा करते थे, गलफड़े ऐसे गिल्स वगैरह पढ़ा करते थे, फिश के अंदर, मछलियों के अंदर, मेंढक का एक अलग पोर्शन पढ़ा करते थे, उसके अंदर फ्रॉक के अंदर भी पढ़ा करते थे आप कि फ्रॉक के अंदर किस तरीके से रेस्पिरेशन चलता है, फिश के अंदर कैसे चलता है, हमारे अंदर कैसे चलता है। स्ट्रक्चर्स है, अलग अलग स्ट्रक्चर्स बनी हुई है हर एक एनिमल के अंदर। हमारे अंदर अगर ह्यूमन सिस्टम की बात करें तो हमारे पास लंग्स है, नोज नहीं है, नाक से सांस लेते हैं, ये नहीं होता। नाक तो वो जरिया है, वो रास्ता है जहां से सांस अंदर की तरफ जा रहा है। और सबसे बड़ी बात, एक एनवायरमेंट में से, एक एनवायरमेंट से आप क्या सिलेक्ट करते हैं। आपसे मैंने कहा कि सांस लो, सांस को बाहर निकालो, इसका मतलब क्या है? ऑक्सीजन। आप लोग ऑक्सीजन को चूज करते हैं क्या एनवायरमेंट से? नहीं जी, सब कुछ छोड़ दो, सिर्फ ऑक्सीजन को अंदर लेना है, ऑक्सीजन को, कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालना है, ये हो गया। ये तो पूरी रेस्पिरेशन का एक छोटा सा एकमात्र हिस्सा है, ये, ये रेस्पिरेशन नहीं है। आपने कहा जी ऑक्सीजन को अंदर लिया, कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकाला, मैं भी कहता हूं ठीक है जी, बट ये एक रेस्पिरेशन का हिस्सा है। आप समझ के देखिए, पूरे एनवायरमेंट में क्या ऑक्सीजन ही है? सबसे ज्यादा नाइट्रोजन है, 78% नियर अबाउट अप्रोक्सीमेट नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, बहुत सारी गैस में हम सारी की सारी अंदर की तरफ लेते हैं। एक क्वेश्चन आपसे कहूंगा, उसका जवाब भी आप मुझे ही देंगे कि जब एनवायरमेंट से सब नाइट्रोजन भी ले रहे हैं, ऑक्सीजन भी ले रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड भी जा रही है अंदर की तरफ, तो क्या ऑक्सीजन को अपन चूज कर लेते हैं एनवायरमेंट से अलग से कि नहीं जी ऑक्सीजन ऑक्सीजन अंदर जाएगी बाकी सब बाहर रहे? ऐसा नहीं होता। फिल्ट्रेशन होता है, ह्यूमिडिफिकेशन होता है, हीटिंग होती है, बहुत सारी चीजें हैं, हम डिस्कस बारी-बारी से करेंगे। सबसे पहला वर्ड है respiration. It is the exchange of oxygen and carbon dioxide between environment and cell of body where organic nutrients are broken down enzymatically to release energy. Pulmonary ventilation plus breathing. समझो बात को, इसने क्या कहा, हमने एनवायरमेंट से सारी गैसेस को अंदर लिया, वो गैसेस नोज से होती हुई अंदर की तरफ जाकर के ट्रेकिया से होते हुए लंग्स तक पहुंची। लंग्स में हमारे पास होते हैं एल्वियोलाई। समझो बात को, एल्वियोलाई सबने सुन रखा है, लंग्स के अंदर मौजूद है। एल्वियोलाई के अंदर जाने के बाद वहां से हमारे एक्चुअल रेस्पिरेशन की शुरुआत होती है। वहां पे एल्वियोलाई से गैस अंदर पहुंची ब्लड में, ब्लड में सर्कुलेट हुई और सर्कुलेट होने के बाद ये डायरेक्टली पहुंची टिश्यूज के पास, हमारे टिश्यूज तक। ऑक्सीजन की बात कर रहा हूं, ऑक्सीजन सारी गैसेस एक साथ अंदर जा रही है, उसमें से एल्वियोलाई ने ऑक्सीजन को पिक किया, करने के बाद किस की तरफ भेजा, ट्रांसपोर्ट किसकी तरफ किया, ब्लड में। ब्लड ने उसको सर्कुलेट किया, बॉडी की पर्टिकुलर जितनी भी सेल्स है सब तक पहुंचा दिया। तीन बातें बोल रहा हूं, तीनों बातें बस यहीं से शुरुआत है टॉपिक की। ऑक्सीजन अंदर, एल्वियोलाई, एल्वियोलाई से ब्लड में, ब्लड से होते हुए सर्कुलेट होते हुए ट्रांसपोर्टेशन करके सीधा टिश्यू तक गई। टिश्यू में जो मटेरियल्स है, ऑर्गेनिक मटेरियल्स है, उनको जरूरत पड़ी इस ऑक्सीजन की, उसको यूटिलाइज किया, मेटाबोलाइज किया। उसके बाद उन्हीं टिश्यू से कार्बन डाइऑक्साइड निकली, वो कार्बन डाइऑक्साइड ब्लड के थ्रू सर्कुलेट होते हुए ब्लड ने इसको कहां पहुंचाया, एल्वियोलाई तक, और एल्वियोलाई से वापस कार्बन डाइऑक्साइड हमारे शरीर से बाहर निकल गई। That is the respiration. यहीं पे अपन बात करेंगे पल्मोनरी वेंटिलेशन की भी, पल्मोनरी वेंटिलेशन की भी बात करेंगे, रेस्पिरेशन की भी बात करेंगे, ब्रीदिंग की भी बात करेंगे। बहुत सारा पूरा लंबा चौड़ा पोर्शन है। पहले देखते हैं कौन-कौन हमारे साथ जुड़ चुका है जी। टॉपिक को समझने का एक बार प्रयास करें, बहुत ही बिल्कुल हम जीरो लेवल से शुरू करें। अशोक, अभिमन्यु, साक्षी, दीपक, ठीक है दीपक, समझिए बात को, मैं आपको बना के भी दिखाऊंगा। यहां पे एक बात लिखी है मैंने कि गैस हमेशा कैसे, अ, मतलब ट्रांसपोर्ट करती है, अपने हायर पार्शियल प्रेशर से लोअर पार्शियल प्रेशर की तरफ हमेशा गैस ट्रांसपोर्ट करती है। हमेशा फंडा हमारे साथ पकड़ लीजिए कि गैस हमेशा हायर पार्शियल प्रेशर से लोअर पार्शियल प्रेशर तक ही जाती है। आने वाली जब क्लासेस होगी तो इसका बहुत बड़ा योगदान रहेगा इस लाइन का, तो इसको भी मैं स्टामा कर देता हूं, डेफिनेटली आप लोग ये बात लिखेंगे। तो मैंने अभी तक आपको क्या बताया, सिर्फ दो बातें बताई, अभी तक सिर्फ दो बातें बताई, दो, दोनों तो के अंदर नोटेड करके जरूर रखेंगे। मैंने आपको क्या कहा, गैस अंदर गई, हमने कहा नोज के थ्रू गई, रास्ता है ये, ये स्ट्रक्चर वैसे नहीं है कि भाई यहां से अपन को सांस आ जाता है नोज से, नोज से सांस नहीं आता, यहां से अपन एंटर करवाते हैं, यहां से होते हुए हमारे पास बहुत सारे स्ट्रक्चर्स हैं अंदर की तरफ, अपन पढ़ेंगे, ब्रोंक्यूल्स पढ़ेंगे, primary bronchus, secondary bronchus, tertiary bronchus, अंदर की तरफ पूरा ट्री पढ़ेंगे, रेस्पिरेटरी ट्री की पूरी बात करेंगे। बट एक सिंपल सा फंडा आपको मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं, ये स्पेस है मैं यहीं पे बना रहा हूं। समझ लीजिए कि ये आपकी पूरे लंग्स की एक एल्वियोलाई है, ये आपके लंग्स की एल्वियोलाई है। इसी एल्वियोलाई के थ्रू यहां जुड़ा हुआ पोर्शन मैं ब्लैक कलर से बना रहा हूं, ये आपकी है ब्लड वेसल्स, ये एल्वियोलाई और ये है आपकी ब्लड वेसल्स, और इसके पास में रखे हुए हैं टिश्यूज। मान लीजिए, बस एक बार थोड़ा सा एक फंडा क्लियर कर लीजिए कि एक्चुअल स्थिति होती कैसे है। ऑक्सीजन अपने हायर पार्शियल प्रेशर से लोअर पार्शियल प्रेशर तक, मान लीजिए कि एल्वियोलाई इसको लेकर के गई, ऑक्सीजन को लेकर के गई ब्लड में, ये आपकी ब्लड वेसल्स है, कोई कैपिलरी है, इसमें से लेकर के गई। पहले ब्लड एल्वियोलाई से गया ब्लड कैपिलरी में, ब्लड कैपिलरी से गया ये डायरेक्टली हमारे टिश्यूज के अंदर, हमारी और बॉडी सेल्स की तरफ, बॉडी वॉल्स की तरफ। तो ये पर्टिकुलर ये एरिया रहता है, ये इस तरीके से रहता है। ऑक्सीजन ब्लड में, ब्लड इसको ले गई टिश्यू के अंदर, यहां पे मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म हुआ, मेटाबॉलिज्म होने के बाद में कार्बन डाइऑक्साइड निकली CO2, फिर यही ऑक्सीजन, यही कार्बन डाइऑक्साइड ब्लड लेकर के किसकी तरफ पहुंचा देगी, एल्वियोलाई की तरफ। इस तरीके से कार्बन डाइऑक्साइड तो बाहर निकलती है, ऑक्सीजन अंदर जाती है। इस तरीके का सर्कुलेशन हमारी बॉडी के अंदर एक्चुअल में चलता रहता है।
ठीक है जी, लक्ष्मी नारायण, रजत, टिशी रवि, ओके जी। अब समझो इस चीज को कि हमने आगे की तरफ क्या-क्या पढ़ना है। अब रेस्पिरेशन कितनी तरीके का होता है, एक्चुअल में रेस्पिरेशन की स्थिति क्या है। रेस्पिरेशन बच्चा लोग दो तरीके का होता है, एक तो होता है हमारे पास एरोबिक, एक होता है एनारोबिक। एरोबिक रेस्पिरेशन वो है जहां पे हमें ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है, एक ऐसा रेस्पिरेशन जहां हमें ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है, और एक ऐसा रेस्पिरेशन जहां हमें ऑक्सीजन की जरूरत नहीं पड़ती। ऐसे बहुत सारे एनिमल्स हैं जिनको ऑक्सीजन की जरूरत नहीं पड़ती और ऐसे बहुत सारे एनिमल्स हैं जिनको ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है। उसी के बेस पे अपन ने टू पार्ट्स में डिवाइड किया, एरोबिक एंड एनारोबिक। एनारोबिक हमारे पार्ट अभी इस टॉपिक का हिस्सा नहीं है, हम उसको डिस्कस नहीं करने वाले। एरोबिक की बात करने वाले हैं जो हमारे लिए ऑक्सीजनेटेड है, हमारे लिए ऑक्सीजन इंपॉर्टेंट रहती है। आपको मैं एक इंपॉर्टेंट बात बताने की कोशिश करूं, आपने ब्लू व्हेल का नाम सुना है क्या कभी? ब्लू व्हेल मैमल्स होती है, सारे मैमल्स ऑक्सीजन लेते हैं, सब कुछ एक साथ करते हैं। भगवान सिंह चांदा, नमस्कार सर, बिल्कुल। एरोबिक एंड एनारोबिक, इसमें मैं बात कर रहा हूं एरोबिक रेस्पिरेशन और एनारोबिक रेस्पिरेशन की। मैं तो एक बात कहना चाह रहा हूं आपको कि अगर मैं डायरेक्टली एक सिंपल सी बात करूं आपसे कि बच्चा लोग एरोबिक के अंदर और एनारोबिक के अंदर डिफरेंस किस बात का है, सिर्फ और सिर्फ एक ही बात का डिफरेंस है, एक है ऑक्सीजन O2 और एक है डीऑक्सीजन, जहां पे हमें ऑक्सीजन की जरूरत नहीं पड़ती। मैं ब्लू व्हेल की बात कर रहा था, आपने ब्लू व्हेल के बारे में बचपन में सुना होगा। ब्लू व्हेल बहुत ही विशालकाय होती है, इसका वजन इतना होता है कि ये 20 से 30 हाथियों के बराबर, इसका टन के बराबर इसका वेट होता है। सबने सुना है क्या? यस और नो? ब्लू व्हेल के बारे में एक मैमल्स हैं, दिलकेश, लक्ष्मी नारायण, पीयूष, बिल्कुल बताइए एक बार कि आपने ब्लू व्हेल के बारे में सुना होगा, बचपन में इसकी कहानियां सुनी होगी कि ब्लू व्हेल का वजन इतना होता है कि बीस से तीस हाथी भी उस पे ऊपर आ सकते हैं। बिल्कुल साक्षी, हाँ जी बिल्कुल, मैं आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात बताने वाला हूं, ध्यान से सुनिए। ब्लू व्हेल किस तरीके से ऑक्सीजन लेती है, मैं उसको एरोबिक में ले रहा हूं, ब्लू व्हेल को एरोबिक में ले रहा हूं। एक ऐसा एनिमल जो समुद्र के अंदर है, उसके अंदर भी खुद के एक स्ट्रक्चर्स हैं, वहां से ऑक्सीजन वो पिकअप करता है, शरीर को अंदर ऑक्सीजन लेके जाता है, उसके बाद में वो ऑक्सीजन बाहर निकालता है। ऑक्सीजन लेने के लिए उसको एनवायरनमेंट के टच में आना जरूरी होता है। वो समुद्र के अंदर ही रहे तो पूरी तरह ऑक्सीजन उसको नहीं मिल पाती, क्योंकि पानी शरीर में रहेगा तो लंग्स तो पानी से भर जाएंगे ना, उसको तो पूरी तरह से ऑक्सीजन खुले में चाहिए। तो एनवायरनमेंट में ऑक्सीजन रहती है। कभी समुद्री एरिया के पास जाके देखना जहां पे ये ब्लू व्हेल वगैरह मिलती है, ब्लू व्हेल थोड़ी थोड़ी देर में ऊपर आती है, वापस अंदर जाती है, थोड़ी देर में फिर ऊपर आती है, फिर अंदर जाती है, फिर ऊपर आती है, फिर अंदर जाती है। आपने ऐसा सीन देखा होगा, फिल्मों में देखा होगा मे बी, और किसी ने रियल में देखा है तो मुझे जरूर बताएं भाई। आशु, लक्ष्मी नारायण, चंदन, बताइए जी बिल्कुल ये बात। अगर आपने रियल में देखा है या मूवीज में देखा है, जैसा भी देखा है, आपने ये बात नोटिस की है कभी कि वो बाहर आती है फिर अंदर जाती है, बाहर आती है अंदर? डॉल्फिन के केस में आपने देखा है, पर डॉल्फिन का केस थोड़ा दूसरा है।
डॉल्फिन के केस में कहानी दूसरी है। विष्णु, रजत, हाँ मूवी में देखा है जी बिल्कुल। इसी बात को मैं दोबारा रिपीट करूं आपके सामने कि ब्लू व्हेल जब बाहर आती है, अंदर जाती है, तो ये ऐसा क्यों करती है वो? ऐसा वो हमारे अपनी पूरी लाइफ ऐसा करती रहती है। हर एक दो घंटे में वो एक बार आती है, ऑक्सीजन लिया, अंदर चली गई, वो एक फिर उसके बाद काफी देर तक नीचे सर्वाइव करती है समुद्र में, फिर वापस बाहर आती है, फिर अंदर चली जाती है। कई बार समुद्र का बहाव इतना तेज होता है कि वो एक झटके के साथ समुद्र के किनारे पे आ जाती है। आप जानते हैं अगर वो समुद्र के किनारे पे आ जाए तो उसकी डेथ हो जाती है, वो मर जाती है। इसका मतलब साफ हुआ कि ब्लू व्हेल जो होती है उसके अंदर अगर वो बाहर की तरफ आ जाएंगे, समुद्र के किनारे की तरफ अगर वो आ जाएगी, तो उसका वेट इतना होता है कि वो जैसे ही बाहर आएगी तो वापस अंदर की तरफ नहीं जा पाएगी, क्योंकि उसके वेट के कारण उसकी जो हड्डियां हैं वो पूरी तरह से क्या हो जाती है, टूट जाती है, ब्रेक डाउन हो जाती है, और उसके एल्वियोलाई जो होते हैं वो कोलैप्स हो जाते हैं और वो वहीं पे मर जाती है। समझिए बात को, हड्डियां टूटने की वजह से वो वहीं पे मर जाती है। उसका वेट जो है वो वेट बियरिंग सिस्टम है, वो सिर्फ समुद्र के अंदर है, बाहर नहीं है। अगर सरफेस पे ले आओगे ब्लू व्हेल को तो वो मर जाती है। ये भी बात बड़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, समझिए। अब अब मैं यहां से ह्यूमन बॉडी की तरफ आ रहा हूं। एल्वियोलाई ऑक्सीजन डायरेक्ट भी हो सकता है और इनडायरेक्ट भी हो सकता है। एरोबिक, एनारोबिक। एरोबिक पार्ट वो है रेस्पिरेशन में जहां पे, एरोबिक पार्ट वो है जहां पे हमें ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है। ऑक्सीजन की जरूरत दो तरीके से हो सकती है। एक, एक डाइवर्सिटी की बात करें तो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट के केस में डायरेक्ट, डायरेक्ट एरोबिक रेस्पिरेशन, पूरा वर्ड समझिए, डायरेक्ट एरोबिक रेस्पिरेशन क्या मतलब है जी डायरेक्ट एरोबिक रेस्पिरेशन का? ऑक्सीजन की जरूरत तो है बट डायरेक्ट है, विदाउट एनी स्ट्रक्चर, किसी भी स्ट्रक्चर की बिना किसी जरूरत के, बिना किसी जरूरत के स्ट्रक्चर के उसके अंदर डायरेक्ट ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है। सीधा सीधा कहूं कि जैसे हमारे अंदर लंग्स हैं, इंसेक्ट के अंदर आप देखेंगे ट्रेकियल ट्यूब्स होती है और फिशेस के अंदर गिल्स होते हैं, ऐसी कोई स्ट्रक्चर नहीं होती उनके अंदर, ऐसी कोई स्ट्रक्चर नहीं होती। डायरेक्ट ऑक्सीजन अंदर आ रही है, डायरेक्ट कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल रही है, बस इतना सा काम है। उसकी सेल्स को डायरेक्ट मिल रहा है बिना किसी ऑर्गन के, बिना किसी स्ट्रक्चर के। ऐसा होता है हमारे पास डायरेक्ट एरोबिक रेस्पिरेशन में। बहुत सारे ऐसे एनिमल्स हैं, लोअर एनिमल्स की जब बात करेंगे, निडेरिया फाइलम की बात करेंगे आप, जब आप सर्च करेंगे निडेरिया फाइलम, आपने इलेवन ट्वेल्थ की क्लासेस के अंदर बायोडाइवर्सिटी पढ़ रखी है तो उसके अंदर आप अलग अलग देखेंगे निडेरिया है, स्पॉन्जेज है, इसके अलावा यूनिसेलुलर्स हैं, ऐसे बहुत सारे एनिमल्स हैं जिनके अंदर ऐसी कोई स्ट्रक्चर नहीं होती, बस सीधा का सीधा ऑक्सीजन जो है ट्रांसपोर्ट होता है। बात खत्म, इतनी बात समझ में आई। अभी तक मैंने सिर्फ आपको तीन से चार ही बात बताई है। वो तीन से चार बातें क्या है मैं रिकैप कर देता हूं आपके सामने। रेस्पिरेशन का मतलब क्या है? ह्यूमन बॉडी के केस में ऑक्सीजन अंदर है, जा रही है, एल्वियोलाई उसको लेकर के पहुंचाती है ब्लड के पास, ब्लड उसको लेकर के पहुंचाती है टिश्यू के पास, टिश्यू के अंदर होता है मेटाबॉलिज्म, ऑर्गेनिक मटेरियल्स है, सब्सटेंस है, उनका मेटाबॉलिज्म हो रहा है। मेटाबॉलिज्म होने के बाद कार्बन डाइऑक्साइड डेवलप है, कार्बन डाइऑक्साइड को वापस ब्लड पिक करती है और उसको एल्वियोलाई तक छोड़ देती है। कहने का मतलब ऑक्सीजन अंदर है और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर जा रही है, बस। इसके अलावा हमने कहा कि जितनी भी गैसेज होती है वो अपने हायर पार्शियल प्रेशर से लोअर पार्शियल प्रेशर तक ट्रांसपोर्ट करती है। सेकंड बात। थर्ड बात, हमने रेस्पिरेशन को थ्री अलग अलग डिवाइडेशन में दिया अपन ने। एक होता है एरोबिक रेस्पिरेशन, एक होता है एनारोबिक रेस्पिरेशन। एरोबिक वो होता है जहां पे ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है, एनारोबिक वो होता है जहां पे ऑक्सीजन की जरूरत नहीं पड़ती। एरोबिक को भी हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, एक डायरेक्ट एक इनडायरेक्ट। डायरेक्ट वो रेस्पिरेशन होता है जिसके अंदर हमें अलग से कोई स्ट्रक्चर की जरूरत नहीं है, जैसे लंग्स है, गिल्स हैं, ट्रेकियल ट्यूब्स है इंसेक्ट के केस में। अगर उनके अंदर ऐसी कोई भी स्ट्रक्चर्स नहीं है, अलग अलग स्ट्रक्चर्स नहीं है, तो डायरेक्ट ही गैस का एक्सचेंज हो रहा है बिना किसी स्ट्रक्चर के, तो उसको बोलते हैं डायरेक्ट रेस्पिरेशन। छोटे छोटे लोअर एनिमल्स में देखा है हमने, निडेरिया फाइलम में देखा है, स्पॉन्जेस में देखा है। स्पॉन्जेस के अंदर बताऊं आपको, स्पॉन्जेस आप समुद्रों के किनारों पर ही बात करेंगे, अपन थोड़ा डाइवर्सिटी को भी थोड़ा लेकर के चलेंगे तो बात समझ में भी आएगी। उसके अंदर ऑस्कुलम होता है एक, आप समझेंगे बात को, इस तरीके का एक स्ट्रक्चर होता है, इस तरीके से दिखता है वो स्पंज, आप देखेंगे उसके अंदर डायरेक्ट सीधा एक पोर्स होते हैं, छोटे पोर्स होते हैं, उन्हीं के थ्रू ट्रांसपोर्टेशन होता है, उन्हीं के थ्रू वापस ट्रांसपोर्टेशन हो जाता है। आप कभी नेट पे सर्च करके स्पॉन्जेस का डायग्राम देखेंगे तो आपको ऐसा ही दिखेगा कि उसके अंदर छोटे पोर्स होते हैं, उन्हीं पोर के थ्रू डायरेक्ट रेस्पिरेशन हो जाता है, राइट। आगे बढ़ू, इसके बाद है हमारे पास इनडायरेक्ट रेस्पिरेशन। इनडायरेक्ट का मतलब क्या है, डायरेक्ट ऑक्सीजन कॉन्टेक्ट में नहीं है, पहले तो वो स्ट्रक्चर के पास जाएगी और उसके बाद वो ट्रांसपोर्ट करेगी। इनडायरेक्ट में लिखा रेस्पिरेटरी सरफेस होती है, उसके अंदर ब्लड इन्वॉल्व रहता है और इसके बाद में ट्रांसपोर्ट का गैसेस होता है। अब ये इनडायरेक्ट रेस्पिरेशन भी हमारे पास दो तरीके का होता है, एक होता है एक्सटर्नल, एक होता है इंटरनल। बाहर की तरफ से भी है और अंदर से भी है। ये कैसे होता है एक्सटर्नल और इंटरनल, अभी देखते हैं अपन। ये बात आपको समझ में आई, ये चार्ट आपको याद हुआ कि हमने बेसिक RESPIRATORY SYSTEM को जब स्टार्ट किया है तो एक चार्ट हमारे दिमाग में बन चुका है। रेस्पिरेशन की बात करते हैं सर, तो रेस्पिरेशन दो तरीके का, एरोबिक एनारोबिक।
एरोबिक के केस में जहां ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है, ऐसे दो टाइप के होते हैं। कौन-कौन से होते हैं? डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। डायरेक्ट के केस में स्ट्रक्चर की जरूरत नहीं है, इनडायरेक्ट के केस में स्ट्रक्चर की जरूरत है। इनडायरेक्ट भी हमारे पास दो तरीके का होता है, एक एक्सटर्नल रेस्पिरेशन, एक इंटरनल रेस्पिरेशन। अब आगे की तरफ अपन बढ़ेंगे। इतनी बात मेरे बच्चा लोग समझ में आई आपको? इंटरनल रेस्पिरेशन का दूसरा नाम भी अपन ने लिख रखा है, टिश्यू रेस्पिरेशन भी बोलते हैं, सेलुलर रेस्पिरेशन भी बोलते हैं। रजत, लक्ष्मी नारायण, रानी पंडित, बिल्कुल ऑस्टियम कहते हैं, बिल्कुल आपने सही लिखा। यहां पे ऑस्कुलम होते हैं, ऑस्टियम होते हैं छोटे छोटे, जिनको पोर्स के थ्रू एक्सचेंज होता है। ओके जी, ओके। लक्ष्मी नारायण, रानी पंडित, सपना, एरोबिक। सपना, एरोबिक वो पार्ट होता है जहां पे हमें ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है। ऑक्सीजन की जहां जरूरत है वो एरोबिक हो गया, एयर से रिलेटेड है, राइट। ओके ठीक है लोकेश, आगे बढ़ सकता हूं बच्चू सिंह, इजाजत है? साक्षी ठीक है। लाइक्स की संख्या में कमी ना हो, शेयर में कमी बिल्कुल भी ना हो, बहुत ही जीरो लेवल से अपन स्टार्ट कर रहे हैं, टॉपिक को धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ाएंगे जी। अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं डेफिनेटली ले लें एक बार, मैं हट जाता हूं। <clears throat> ओके, अब हम बात करेंगे एक्सटर्नल रेस्पिरेशन और इंटरनल रेस्पिरेशन की। इससे पहले कुछ छोटी-छोटी बातें भी अपन करने वाले हैं। थोड़ा सा एक बेसिक चैप्टर है तो इंट्रोडक्शन में ऐसी बातें की जाती है। आपने देखा है कि हमारे जब स्ट्रक्चर्स की बात करते हैं अपन सारी, तो बहुत सारे डेली रूटीन के अंदर बहुत सारी चीजें होती है। एक तो योनिंग होती है, उबासी आना। क्यों हमें उबासी आती है, योनिंग क्यों करते हैं अपन, मैं लिख देता हूं आपके लिए छोटी छोटी बेसिक बातें, पहले उनको थोड़ा सा ध्यान से समझें एक बार। योनिंग, उबासी आना, क्या होता है योनिंग, कौन बताएगा मुझे क्यों आती है उबासी? भाई सर जी बोर हो जाते हैं तब आती है। बच्चू सिंह जी बताइए जी, बोर हो जाते हैं तभी आती है क्या? आ, साक्षी ने सही लिखा, ऑक्सीजन की deficiency, lack of oxygen, oxygen की कमी। ये ऑक्सीजन की कमी कहां है? इंपॉर्टेंट सवाल तो यही है मेरा, ऑक्सीजन की कमी कहां पे है? एनवायरमेंट में, हमारी बॉडी में, ब्लड में। कृष्णा ने कहा ब्रेन में। बताइए जी, सोच के बताइए एक बार कि योनिंग हमें उबासी क्यों आती है? आ गई सर जी। <laughs> बिल्कुल, अब समझने का प्रयास करें थोड़ा सा। मैं तीन चार शब्द लिखता हूं आपके लिए। एक योनिंग है, एक कफिंग है, एक हाइकअप है, हिचकी। हिचकी क्यों आती है जी? आ, ये कुछ शब्द हैं जो हमारे डेली रूटीन में काम में तो आते हैं पर हमें इनका मतलब नहीं पता होता। और एक चीज और, एक चीज और मैं बताना चाहूंगा कि आ, आपको कोल्ड ड्रिंक पीने की इच्छा क्यों होती है ज्यादा, कब होती है ऐसा, कब ऐसा होता है कि हम जब मन करता है तब गर्मी के टाइम बोलते हैं सर कोल्ड ड्रिंक पीने का मन कर रहा है, और तुरंत अब जब पानी पी लेते तो शांत हो जाता है मन बिल्कुल एकदम। चंदन ने लिखा डायाफ्राम के मसल मूवमेंट करते हैं अलग अलग सबके, बिल्कुल आपके मैसेजेस आ रहे हैं, मैं समझ सकता हूं आपकी बातें, समझने का प्रयास करें। Yawning, lack of oxygen, oxygen की कमी है। अगर हमारे बॉडी टिश्यूज के अंदर ऑक्सीजन की कमी हो जाती है तो हम यूं कहते हैं कि सर उबासी आ गई, तो क्लास में टीचर क्या बोलते हैं, बेटा बाहर जाओ, पानी पी के आओ, मुंह धो के आओ, पानी पी के आओ, मुंह धो के आओ, ऐसा शब्द बोलते हैं। ऑक्सीजन की जरूरत मिल जाती है हमें, ऑक्सीजन की डिमांड है वो पूरी हो जाती है। कफिंग, खांसी क्यों आती है, कफिंग क्यों होती है? इरिटेशन होता है हमारे गले के अंदर, तब ऐसा हो सकता है। एपिग्लोटिस के टाइम पे भी ऐसा हो सकता है। एपिग्लोटिस आपने सुना होगा, आपने बचपन में छोटी किताबें पढ़ी होगी, उसको हिंदी में बोलते हैं घाटी ढक्कन। आपने देखा होगा ट्रेकिया के ऊपर ऐसा एक ढक्कन लगा रहता है, एपिग्लोटिस। तो वो क्या करता है, अपने आप मूवमेंट करता है, जब भी खाना अंदर की तरफ जाता है तो वो अपने आप ट्रेकिया को ढक देता है। ऐसे कुछ रास्ते होते हैं, अलग-अलग रास्ते होते हैं। सिंप्लीफाइड बातों के तरीके से समझें। ये मान लीजिए दो रास्ते हैं, एक वो रास्ता है जिसके अंदर आपका एयर जा रहा है, एक वो रास्ता है जिसके अंदर आपका फूड जा रहा है। फूड जिसमें जा रहा है वो है ईसोफेगस, फूड जिसमें जा रहा है वो ईसोफेगस है, एयर जिसमें जा रही है वो है ट्रेकिया, और यहां पे वो ढक्कन लगा रहता है, यहां वो ढक्कन लगा रहता है। कई बार क्या होता है कि जैसे ही फूड एंटर कर गया फेरिंग्स के थ्रू, यहां से एंटर कर गया और करने के बाद यहां से फूड यहां नहीं गया, यहां चला गया और ये ढक्कन थोड़ा सा खुला रह गया, ये ढक्कन खुला रह गया और इसके अंदर से फिर ये चला जाता है और अपन करते हैं <coughs> यूं करते हैं, तुरंत कहते हैं पानी पिलाओ पानी पिलाओ जी। वो जैसे ही आप कफिंग करता है, बॉडी खुद करती है ये काम, आप नहीं करते, बॉडी खुद ब खुद ये काम करती है। <coughs> यूं करते हैं पानी पीते हैं, वो जैसे ही फूड पार्टिकल यहां चला गया और वापस बाहर आता है और यहां पानी जैसे ही गया इसको लेकर के इसोफेगस में पहुंचा देता है और हम नॉर्मल हो जाते हैं। समझिए बात को, ये इनवॉलेंट्री प्रोसेस है हमारी बॉडी के अंदर, अपने आप ये काम हो रहा है, बॉडी खुद ब खुद ये काम करती है। कई बार कहते हैं ना कि आ, सर किसी को याद करते हैं तो हिचकी आती है, किसी को याद हमें कर रहा है तो हिचकी आ रही है, तो ऐसा कुछ है क्या? We don't talk on eating, बिल्कुल हमें खाने, खाना खाने, खाना खाते टाइम हमें बात नहीं करनी चाहिए। साक्षी ने सही लिखा कफिंग प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स, बिल्कुल जी। मेंटू कुमार, बिल्कुल भी नहीं, नहीं, बिल्कुल जी। समझिए बात को कि खाना खाते टाइम हमें बात नहीं करनी चाहिए, ये सही बोलते हैं, बुजुर्ग लोग बोलते हैं, पर हम कहाँ मानने वाले होते हैं। बड़ा जल्दी जल्दी काम करने के एकदम तपस्या में रहते हैं कि फटाफट अपना काम निपटा दिया जाए, बात करते रहते हैं, एक चलता रहता है प्रोसेस अपने आप की बॉडी खुद ब खुद हमारा प्रोटेक्शन कर रही है, कहाँ दिक्कत है। बट यहाँ बड़ी दिक्कत आ जाती है। ये कई बार क्या होता है कि माइंड कहीं सेट और होता है, बात कहीं और कर रहे हैं, सोच किसी के ख्यालों में पड़े हुए हैं, किसी के ख्यालों में एकदम से खोए हुए हैं, खाना खा रहे हैं, ख्याल आ रहा है, फिर सोच रहे हैं कि हाँ ठीक है, वो उसने ऐसा किया मेरे साथ। माइंड कहाँ डाइवर्ट हो गया उस बात की तरफ, और ये जो रिफ्लेक्स अपने आप जो ब्रेन संकेत देने वाला था, ब्रेन तो भूल गया संकेत देना, ब्रेन इसको तो संकेत दे नहीं रहा है, उस ख्यालों में खोया हुआ है। तब क्या होता है, ब्रेन किसी के ख्यालों में है, बात करते करते टाइम हमारा ध्यान उस बात में पूरा लग चुका है कि जी हाँ उसने ऐसा किया, उसने मेरे साथ ऐसा किया, उसको ऐसा नहीं करना था, खाना खाए जा रहे हैं, ब्रेन ने इसको सूचना ही देना भूल गया। तो ये एपिग्लोटिस कर रहा है, अरे क्या कर रहा है भाई, दिमाग सोच तो सही, क्या ये खाना पीना जहां भेजना चाहिए वहां तो भेज नहीं रहा है, मेरी तरफ भेज रहा है, मेरे को सूचना तो दे, ये इसमें आ रहा है, बार बार इसमें आ रहा है, फिर अपन करते हैं <coughs> यूं करते हैं <coughs> तब जाकर के फिर थोड़ा सा कॉन्शियस होते हैं कि अरे ये क्या हुआ अचानक से, तो सडनली वो ब्रेन वापस सूचना यहां देता है और फिर ये इनवॉलेंट्री प्रोसेस अपने आप काम पे लग जाता है। अगर फूड पार्टिकल चला जाए, क्या लिखा आपने, क्या होगा ट्रेकिया में? बिल्कुल बेटा, ट्रेकिया के अंदर अगर फूड पार्टिकल अंदर की तरफ ज्यादा चला जाएगा तो समझिए आपको गैस के एक्सचेंज में दिक्कत आएगी। ट्रेकिया का सीधा कनेक्शन हमारे ब्रोंकियल्स के साथ है, ब्रोंकस के साथ है। आगे की साइड में अपन क्लासेस में पढ़ेंगे primary bronchus, secondary bronchus, tertiary bronchus, फिर ब्रोंकियल्स, फिर एल्वियोलाई, बहुत सारा पूरा पार्ट पड़ा हुआ है लंग्स के अंदर। अगर उनमें चला गया तो गैस के एक्सचेंज में दिक्कत आएगी, डिस्निया, डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग हो जाएगा। हम कहेंगे सर सांस नहीं आ रहा, क्यों नहीं आ रहा? क्योंकि ये फंस जाता है। फिर डॉक्टर के पास तुरंत पहुंचते हैं अपन। इस रिफ्लेक्स एक्शन के अंदर भी बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, कई बार ब्रेन सूचना देना भूल जाता है। अगर सूचना नहीं देगा तो फिर दिक्कत आएगी, अगर इसको सूचना नहीं देगा तो खाना इसमें भी जा सकता है, क्योंकि एपिग्लोटिस जो है वो काम कर किस पे कर रहा है, वो हमारे ब्रेन के अकॉर्डिंग काम कर रहा है, हम नहीं करवा रहे, ये करवा रहा है। इसका ध्यान ही अगर अपने डाइवर्ट कर दिया तो बड़ी दिक्कत आने वाली है। बहुत ही बेसिक सा कंसेप्ट है, समझने का प्रयास करें। तभी बोलते हैं बुजुर्ग लोग भी खाना खाते टाइम बात नहीं करनी चाहिए, खाना भी बैठ करके खाना चाहिए, आराम से रिलैक्स होकर के। ओके, और हिचकी, हाइकअप और कोल्ड ड्रिंक की बात है। कोल्ड ड्रिंक की बात आती है, गर्मियों का टाइम आता है, आप लोग बोलते हैं कि सर जल्द से जल्द cold drink, sir cold drink पिलाने ले चलो, सर कोल्ड ड्रिंक की प्यास लगी है, सर स्प्राइट पी के आ जाएं, प्यास बुझाए वगैरह वगैरह, ऐसे एडवर्टाइजमेंट आप देखते रहते हैं। एक्चुअल स्थिति क्या है, ब्लड की विस्कोसिटी अगर बढ़ जाती है, ब्लड की विस्कोसिटी बढ़ जाती है, ब्लड अगर गाढ़ा होने लगता है, उसी टाइम आपको प्यास लगती है, भयंकर प्यास लगती है। हालांकि थ्रस्ट सेंटर हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण काम करता है, ये भी ब्रेन के कंट्रोल में है। आपको मैं नर्वस सिस्टम में बताऊंगा कि किस तरीके से थ्रस्ट सेंटर भी है वो काम करते हैं, बट फिर भी एक बेसिक आइडिया मैं आपको दूं कि ब्लड की अगर विस्कोसिटी बढ़ जाती है तो हमें प्यास लगने लगती है, ब्लड गाढ़ा होने लगता है। ऐसी स्थिति में तुरंत कहते हो सर मैं कोल्ड ड्रिंक पी के आऊं, तो आप लोग कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, सर अब ठीक है, अब मजा आ गया। मैं ऐसे स्टूडेंट्स को एक एडवाइस देना चाहूंगा कि किसी को भी कोल्ड ड्रिंक की प्यास लगे आप डायरेक्टली बोलना कि सर मुझे तो पानी पीना है, कोल्ड ड्रिंक नहीं। जिसको भी इच्छा हो रही है उसको पानी पिला दो, वो अगले पल में दोबारा ये नहीं कहेगा भैया कोल्ड ड्रिंक पीनी है, दोबारा नहीं कहेगा आपसे कोल्ड ड्रिंक पीनी है। एक्चुअल में क्या हुआ, अगर आपने कोल्ड ड्रिंक पी भी लिया तो थोड़ी देर के लिए तो प्यास शांत हो जाएगी, बट आप जानते हैं कि कोल्ड ड्रिंक में कार्बन डाइऑक्साइड है, ब्लड को थोड़ी देर बाद में और ज्यादा गाढ़ा कर सकती है वो, और ज्यादा गाढ़ा हो जाएगी तो प्यास डबल लगती है उसके थोड़ी देर बाद में, घंटे भर में, आधा घंटे में, दो घंटे में प्यास बहुत ज्यादा लगती है। फिर ऐसे शब्द हमें पता होने चाहिए। मेडिकल के स्टूडेंट है, कंफर्म याद रखो, किसी को कोल्ड ड्रिंक की इच्छा हो रही है, डायरेक्ट समझ जाओ ब्लड गाढ़ा हो गया, उसको तुरंत पानी पिला दो, कोल्ड ड्रिंक की इच्छा मर जाएगी डेफिनेटली। कई बार आप लोग कहते हैं कि सर जी पानी पूरी खाने का मन कर रहा है, ये कर रहा है, ये एक्चुअल में मन नहीं कर रहा है, ये हमारी बॉडी खुद मांग रही है। क्या मांग रही है? साल्ट की कमी हो चुकी है। आप लोग तब पानीपुरी वाले के पास पहुंचते हो जब आपकी बॉडी में थोड़ी बहुत साल्ट की कमी सी लगने लगती है। तो आप अगर मान लीजिए उसी टाइम खाना खा लेंगे तो आप अगले पल में कहेंगे अब मेरे को पानीपुरी नहीं खानी। पेट भरने से संबंधित तो है ही, बट इसके अलावा पता होना चाहिए कि साल्ट की कमी होती है तब इच्छा होती है कि कुछ नमकीन खाया जाए। ओके जी, बातें समझ में आ रही है तो डेफिनेटली लाइक और शेयर जरूर करेंगे। बिल्कुल साक्षी सही लिखा, बिल्कुल डिहाइड्रेशन की कंडीशन में भी ऐसा होता है, कई बार आपने देखा होगा ऐसा। ओके, तो कंफर्म समझ में आ रहा है तो डेफिनेटली प्रॉमिस कीजिए कि शेयर करेंगे, तो कहीं नहीं रखेंगे, पानी में <laughs> डालकर पी लेंगे। बिल्कुल जी। ओके, बहुत ही जनरल सी बात आज मैं करने वाला हूँ। इंट्रोडक्शन मैंने कहा था, इंट्रोडक्शन मेरा कुछ ऐसा ही होता है कि मैं बहुत सारी बातें आपको एक साथ बताऊं, और मन तो करता है मैं और भी बातें बताऊं। जैसे आप लोग कहते हैं ना सर जी भूख मर गई, डाइजेस्टिव सिस्टम में मैंने बता रखा है कि भूख मरने का काम क्या होता है, क्या कारण होता है। आज नहीं बताएंगे, आने वाले किसी क्लासेस में बताएंगे। या डाइजेस्टिव सिस्टम का जो लेक्चर है उसको पढ़ें जरूर, उसमें लिखा हुआ है कि मैंने स्पेशली बताया कि अपन क्यों बोलते हैं कि भूख मर गई, इसका क्या कारण रहता है, हंगर पैचेस कैसे काम करते हैं, राइट। कोल्ड ड्रिंक हुआ, हाइकअप, कफिंग एंड योनिंग, ठीक है जी। हिचकी का डायाफ्राम से सीधा रिलेशन है, मसल्स फाइबर्स होते हैं उनके अंदर। आ, क्या लिखा आपने, एक्सीडेंट में वाटर में कमी तो हो जाता है क्या, राकेश गुजर, क्या लिखा बेटा, मुझे पूरा समझ में नहीं आया आपने, आपने क्या लिखा, मुझे पूरी बात आपकी समझ में नहीं आई है।
ये क्या एक्सीडेंट, एक्सीडेंट की स्पेलिंग भी शायद आपने सही नहीं लिखी। ओके जी, ठीक है, तो थोड़ा सा आप आगे की तरफ कंसिडर करें एक बार। अब मैं टॉपिक को आगे की तरफ बढ़ा रहा हूं, आपके लिए छोटा सा एक पार्ट लेकर के आ रहा हूं, थोड़ा सा ध्यान से समझिए। एरोबिक और एनारोबिक डायरेक्ट बताया, इनडायरेक्ट बताया। इनडायरेक्ट का मतलब क्या है, जहां पे हमारे लिए पूरे ऑर्गन सिस्टम हमारे पास मौजूद रहता है तब जाकर के ऐसा होता है। और अगर वहां अगर कोई सिस्टम मौजूद नहीं है, सीधा डायरेक्ट ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है, तब डायरेक्ट होगा। इसमें किसी भी टाइप के ऑर्गन की जरूरत डायरेक्ट में नहीं पड़ती, इसमें पड़ती है। एक होता है एक्सटर्नल, एक होता है इंटरनल, समझिए बात को। एक होता है एक्सटर्नल रेस्पिरेशन, एक होता है इंटरनल रेस्पिरेशन। क्या फर्क है जी इंटरनल रेस्पिरेशन को? इंटरनल रेस्पिरेशन को अपन एक नाम से और भी जानते हैं, सेलुलर रेस्पिरेशन भी बोलते हैं, सेलुलर रेस्पिरेशन भी बोलते हैं एंड टिश्यू रेस्पिरेशन भी बोल देते हैं। कोई अगर एग्जामिनर आपसे कहता है कि टिश्यू रेस्पिरेशन क्या है, तो वो इंटरनल रेस्पिरेशन की बात कर रहा है। अगर आपसे कोई एग्जामिनर कहता है, और शायद मुझे ब्लैक पेन से लिखना चाहिए, ओके, तो एक्सटर्नल रेस्पिरेशन क्या है, इंटरनल रेस्पिरेशन क्या है, तो इस बात को आपको समझना होगा। बहुत ही जनरल सी बात करने वाला हूं, थोड़ा ध्यान से फोकस लगा करके सुने इसको कि अब मैं एक डायग्राम ड्रॉ कर रहा हूं आपके लिए, उस डायग्राम को थोड़ा ध्यान से देखेंगे, ठीक है जी। ये है आपकी एक एल्वियोलाई, मैं आपको इंडिकेट कर देता हूं, थोड़ा ध्यान से समझिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है और ये आपको बहुत आगे की तरफ पूरे मैकेनिज्म में काम आएगा। अगर ये समझ गए तो बहुत काफी हद तक 20 से 30% काम हम रेस्पिरेशन सिस्टम का कर चुके होंगे। समझिए बात को, ये आपकी एल्वियोलाई है और ये आपका मैंने बना दिया एक ब्लड कैपिलरी, ये ब्लड कैपिलरी मैंने बना दी, ब्लड कैपिलरी आपके बना दी और ब्लड कैपिलरी के पास में ही मैंने बना दिए टिश्यूज, ये मैंने बनाया टिश्यू। बहुत ही जनरल सा ही समझाने का प्रयास कर रहा हूं बेटा, एकदम थोड़ा धीरे से आराम से समझेंगे तो समझ में आएगा। एल्वियोलाई है और ये आपकी ब्लड कैपिलरी है, ब्लड कैपिलरी है, ब्लड, और ये आपके टिश्यूज हैं, ये आपके बॉडी टिश्यूज हैं जहां पे जा करके मेटाबॉलिज्म होता है। अब इस चीज को थोड़ा सा फोकस करें, एल्वियोलाई और ब्लड कैपिलरी। ब्लड कैपिलरी में मैंने ये छोटी-छोटी सेल्स बना दी। ब्लड कैपिलरी के सबसे अंदर की जो सेल्स होती है उनको बोलते हैं एंडोथीलियम, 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 ये इसकी एंडोथीलियम वॉल।
ये एंडोथीलियम है इसकी ब्लड कैपिलरी के अंदर, और ये है आपकी एल्वियोलाई, और एल्वियोलाई के अंदर ये है आपकी सिंपल स्क्वामस एपिथेलियल टिश्यू, ये इसके सिंपल स्क्वामस एपिथेलियम, और यहीं पे ये है सिंपल स्क्वामस एपिथेलियम। ये एल्वियोलाई का अंदर की वाल का मैंने सीक्वेंस बताया आपको, मैं आपके लिए लिख भी देता हूं, सिंपल स्क्वामस एपिथेलियम। और ये जो ब्लैक कलर में मैंने कैपिलरी के अंदर बनाया ये है एंडोथेलियम वाल। अब समझो इस चीज को कि कहना क्या चाह रहा हूं मैं, एक्सटर्नल रेस्पिरेशन और इंटरनल रेस्पिरेशन में डिफरेंस क्या है, किस बात का डिफरेंस है, बस एक शब्द में ही समझा दूंगा, पूरा कहीं कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, आ, ऐसे डिटेल में बताने की कुछ भी जरूरत नहीं है। समझिए इस चीज को। कृष्णा ने कहा कुछ लोग नींद में सोते सोते भी मर जाते हैं। मरने का तो बहुत ही कारण होता है भरत, बहुत सारे कारण हो सकते हैं। उसका हो सकता है उनको कोई कार्डियक अरेस्ट हो गया हो, हार्ट अटैक आ गया हो, या फिर कहीं ना कहीं कोई ब्रीदिंग में समस्या है, इससे पता नहीं चला पाएंगे कि अब नींद में सोते सोते मर गया, ये कोई जरूरी नहीं होता, बहुत सारे कारण होते हैं इसके लिए। क्या लिखा है आपने? पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट से जो साउंड आती है। <laughs> सब कुछ बताया जाएगा, थोड़ा सा एक बार ध्यान लगा के सुनिएगा। <clears throat> ओके, आप शायद खराटों वराटों की बात कर रहे हैं, मैं बिल्कुल समझाऊंगा, जब मैं नोज बताऊंगा ना आपको तब मैं थोड़ा सा आपको डिटेल में बताऊंगा। यहां पे एक बार टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, यहां पे फोकस करेंगे स्क्रीन पे। इस बात को जरूर समझेंगे कि एक्सटर्नल रेस्पिरेशन और इंटरनल रेस्पिरेशन क्या है। थोड़ा सा एक बार स्क्रीन पे देखेंगे। कराटे वाली प्रॉब्लम, मैं समझ गया आपकी बात। इसको यहां समझाने से मच बेटर है जब मैं नोज पढ़ाऊं आपको तो मैं आपको ज्यादा अच्छे से डिटेल में बता पाऊंगा। अभी एक बार फोकस करें ताकि मैं अपनी जनरल सी जो बात है आज खत्म कर पाऊं। ले लेंगे इसको, आपकी एक भी डाउट नहीं रहने देंगे। थोड़ा सा मुझे बढ़िया लेवल से बताने तो दीजिए, टाइम लगेगा इसमें, इसमें थोड़ा सा आए एक बार। आ, हमने लिखा एरोबिक के अंदर इनडायरेक्ट, और इनडायरेक्ट के अंदर एक होता है एक्सटर्नल रेस्पिरेशन, एक होता है इंटरनल रेस्पिरेशन। पहले एक्सटर्नल को समझिए, एक लाइन में समझ आएंगे। अगर स्क्रीन पे पूरा फोकस रहेगा, ध्यान आपका बोर्ड पे रहेगा तो डेफिनेटली समझ में आएगी बात। अगर मैंने कहा एल्वियोलाई से ऑक्सीजन ब्लड कैपिलरी जा रही है, अगर मैंने कहा एल्वियोलाई से ऑक्सीजन ब्लड कैपिलरी में जा रही है, that is external respiration, that is external. ये हमारा एनवायरनमेंट से ऑक्सीजन आई, एल्वियोलाई तक आई, एल्वियोलाई ने उसको किसको दिया? ब्लड कैपिलरी को, बस ये एक्सटर्नल है।
अब ब्लड में जो ऑक्सीजन आई उसको ट्रांसपोर्ट किया ब्लड कैपिलरीज ने और किसमें भेज दिया? टिश्यूज के अंदर। ऑक्सीजन कहां पहुंच गई? टिश्यू के अंदर। यह है आपका इंटरनल रेस्पिरेशन। अब मैं अगर बार-बार कहीं इंटरनल बोलूंगा या एक्सटर्नल बोलूंगा तो बात को समझने का प्रयास करें। मैंने कहा external respiration exchange between the alveoli and blood capillaries, internal respiration exchange between the blood capillaries and the tissues. Oxygen अंदर गई, उसने ऑर्गेनिक मटेरियल का मेटाबोलाइज करवाया, मेटाबॉलिज्म हुआ, उसके बाद में कार्बन डाइऑक्साइड बनी, एटीपी भी बनती है एनर्जी के रूप में यहां पे। जैसे ही कार्बन डाइऑक्साइड बनी, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर आई, टिश्यू के थ्रू होती हुई किसमें पहुंची? CO2 blood capillary में, और ब्लड कैपिलरी से वापस एल्वियोलाई ने पिक किया और उसको बाहर निकाल दिया। तो कार्बन डाइऑक्साइड तो शरीर से बाहर निकल गई और ऑक्सीजन शरीर के अंदर आ गई। ये रेस्पिरेशन जो होता है वो एक्सटर्नल भी होता है, इंटरनल भी होता है। External between alveoli and blood capillary, internal blood capillary and tissues के अंदर जो हमारी बॉडी की सेल्स है उनकी तरफ पहुंचा दिया। बस इतनी सी बात है। एक मजेदार और इंपॉर्टेंट बात भी आपको मैं बताने जाऊं कि यहां पे होते हैं लेसिथिन, यहां पे होती है लेसिथिन्स। आप एम्ब्रियोलॉजी के अंदर भी पढ़ते हैं इस चीज को कि लेसिथिन जो होती है एक फॉस्फोलिपिड लेयर होती है जो कि एक सर्फेक्टेंट का काम करती है। मैं आपको पूरा डिटेल में भी बताऊंगा, जब मैं एल्वियोलाई की स्ट्रक्चर डिस्कस करूंगा तो बताऊंगा कि सर्फेक्टेंट होते हैं यहां पे एल्वियोलाई में। एल्वियोलाई के अंदर होते हैं सर्फेक्टेंट। सर्फेक्टेंट क्या है? एक ऐसी सरफेस जो कि फॉस्फोलिपिड लेयर की बनी होती है। अगर सर्फेक्टेंट पूरी तरह से बने हुए हैं, लेसिथिन अगर है वहां पे, तो मैं एक शब्द लिखना चाहूंगा, वो देखने का ध्यान से। यहां लेसिथिन जो होती है, इसको डिटेल में मैं आपको एल्वियोलाई में डिस्कस भी करूंगा। लेसिथिन जो होती है वो अल्फा एंटीट्रिप्सिन को प्रमोट करती है, अल्फा एंटीट्रिप्सिन को प्रमोट करती है, जिसकी वजह से एल्वियोलाई जो होती है वो एल्वियोलाई क्या हो जाती है, कोलैप्स नहीं होती, एल्वियोलाई फूल जाती है, एल्वियोलाई के अंदर आराम से गैस का एक्सचेंज होता रहता है। जिनके अंदर लेसिथिन पूरी तरीके से अल्फा एंटीट्रिप्सिन को प्रमोट करती है उनके अंदर एल्वियोलाई कोलैप्स नहीं रहती। छोटे बच्चे जब पैदा होते हैं, न्यूबॉर्न एक बेबी होता है, एम्ब्रियोलॉजी के अंदर आप पढ़ते हैं इस चीज को, एम्ब्रियोलॉजी के अंदर कहते हैं कि अगर बच्चे का पूरी तरह से सर्फेक्टेंट या लेसिथिन नहीं बना है, अगर लेसिथिन नहीं बना है तो ऐसी स्थिति के अंदर उनकी जो एल्वियोलाई वो कोलैप्स रहती है, बंद रहती है, गैस का एक्सचेंज नहीं होता, बच्चा सांस नहीं ले पाता। बड़ों में क्या होता है, आप लोग मेडिकल सर्जिकल के डिसऑर्डर्स में भी पढ़ेंगे कई बार कि अगर एल्वियोलाई कोलैप्स कर जाए तो गैस का एक्सचेंज नहीं हो पाता। क्यों? क्योंकि वहां पे सर्फेक्टेंट जो है, लेसिथिन है, वो अल्फा एंटीट्रिप्सिन को प्रमोट नहीं कर पाती। नॉर्मल जो हमारी आपकी कंडीशन है उसके अंदर क्या है, लेसिथिन होती है, एक सर्फेक्टेंट एरिया है, फॉस्फोलिपिड लेयर होती है, वो सर्फेक्टेंट क्या करती है, अल्फा एंटीट्रिप्सिन को प्रमोट करती है। प्रमोट करने का मतलब सीधा सीधा है भैया, एल्वियोलाई जो है वो कोलैप्स एक बार नहीं करेगी, एकदम से पूरी तरह से एल्वियोलाई फूले हुए रहेंगे और गैस का एक्सचेंज आसानी से रहेगा। अगर ये कोलैप्स कर जाए, अगर ये एल्वियोलाई कोलैप्स कर जाए तो गैस का एक्सचेंज अच्छे से नहीं हो पाएगा। इतनी बात समझे बच्चा लोग? बिल्कुल स्मोकिंग करने वालों में ऐसा होता है। बच्चे के रोने से रिलेशन नहीं कह रहा बच्चा, मैं कह रहा हूं कि बच्चे के सांस लेने का सीधा कनेक्शन बोल रहा हूं मैं। बच्चों का सीधा अगर जैसे एम्ब्रियोलॉजी में आप पढ़ेंगे, उसमें पीडियाट्रिक में थर्ड ईयर में आप लोग पढ़ते हैं इस चीज को कि बच्चे का अगर सर्फेक्टेंट नहीं बना, लेसिथिन लेयर नहीं बनी है, तो उनके एल्वियोलाई कोलैप्स ही रहते हैं, फिर गैस का एक्सचेंज नहीं होगा, गैस का एक्सचेंज नहीं होगा तो बच्चे के अंदर क्या होगा, फिर गैसेस एक्सचेंज नहीं होगा, फिर वो बच्चा रो, रोएगा ही नहीं, या फिर कुछ और भी बहुत सारी सिचुएशंस हैं, वो आप पढ़ेंगे आने वाली क्लासेस में। हाँ न्यू बोर्न, साक्षी मैं न्यू बोर्न की बात कर रहा हूं बेटा, सही बात कर रहे हैं अपन कि सर्फेक्टेंट अगर काम नहीं करेगा तो इनके अंदर एल्वियोलाई क्या रहेगी, कोलैप्स रहेगी, कोलैप्स रहेगी तो गैस का एक्सचेंज नहीं होगा, तो बच्चा फिर क्या होगा, बच्चे के अंदर फिर गैस का एक्सचेंज नहीं होगा तो बच्चा सांस नहीं ले पाएगा, राइट। हाँ फिर आप इसको कोरिलेट करके देख सकते हैं। ओके चलिए, तो इससे मैं आगे की तरफ बढ़ूं तो मैंने आपको कहा एल्वियोलाई जो होती है, एल्वियोलाई से गैस का एक्सचेंज ब्लड कैपिलरी में हुआ, यहां ऑक्सीजन सीधा ट्रांसपोर्ट हुई ब्लड कैपिलरी के अंदर, एक्सटर्नल रेस्पिरेशन, ब्लड से सीधा टिश्यू में गई इंटरनल रेस्पिरेशन। दोनों रेस्पिरेशन मेरे बच्चा लोग आपको समझ में आए आज की क्लास में, यस और नो? बिल्कुल भरत, आपने अस्थमेटिक कंडीशन सही लिखा, ठीक है जी। तो फोकस रखें स्क्रीन पे। आपको मैं आज की क्लास में मैंने आपको चार से पांच बातें बड़ी नई बताई है, आपको थोड़ा सा एक अलग सा कंसीडर करने की कोशिश की कि किस तरीके से RESPIRATORY SYSTEM हमारी बॉडी में काम करता है। आपको वो चार्ट याद होना चाहिए। शुरुआत में मैं एक बेसिक चार्ट लेके चलता हूं ताकि मेरे बच्चों को सारी चीजें कहानियां समझ में आ जाए कि एक्चुअल स्थिति होती क्या है। रेस्पिरेशन होता है वो एरोबिक भी हो सकता है, एनारोबिक भी हो सकता है। एरोबिक रेस्पिरेशन वो होता है जहां हमें ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है, एनारोबिक रेस्पिरेशन वो होता है जहां हमें ऑक्सीजन की जरूरत नहीं पड़ती। एरोबिक रेस्पिरेशन दो तरीके का होता है, डायरेक्ट भी हो सकता है, इनडायरेक्ट भी हो सकता है। डायरेक्ट रेस्पिरेशन वहां होता है जहां पे हमें किसी भी स्ट्रक्चर की या ऑर्गन की जरूरत नहीं है गैस के ट्रांसपोर्टेशन के लिए, डायरेक्ट गैस अंदर आती है, सेल्स को मिलती है और वापस गैस का एक्सचेंज हो जाता है। इनडायरेक्ट रेस्पिरेशन में हमारे लिए अलग-अलग स्ट्रक्चर्स बनी है। ह्यूमंस के केस के अंदर देखें तो यहाँ पे लंग्स हैं, फिश के केस में देखें तो वहां पे गिल्स होते हैं, अलग-अलग स्ट्रक्चर्स हैं, तो इनडायरेक्ट रेस्पिरेशन होता है। इनडायरेक्ट रेस्पिरेशन भी बच्चा लोग दो तरीके का होता है, external respiration and internal respiration. External respiration वो है जिसके अंदर gases exchange between the alveoli and blood capillaries. After then blood transport gases to the tissues, that is the internal respiration और सेलुलर रेस्पिरेशन और टिश्यू रेस्पिरेशन, अलग अलग है ये, तो मैंने आपको डिफाइन कर दिया है, ठीक है जी। विष्णु, लक्ष्मी, विद प्रकाश, लखन, इतनी बात आज की समझ में आई। बहुत ही बेसिक सी, बहुत ही जनरल सी जानकारी रेस्पिरेशन के बारे में मैंने आपको बताया, बहुत ही साधारण सा, बिल्कुल एकदम बेसिक कि ये इस तरीके से हमें चार्ट लेकर के चलना है। आने वाली क्लासेस में हमें बहुत सारी बातें करनी है, नॉस्ट्रिल्स के बारे में पढ़ना है, नोज के बारे में पढ़ना है, नोज के तीनों रीजन पढ़ने होते हैं, कार्टिलेज भी होता है, बोन भी होता है। नोज एक ऐसा पार्ट जहां कार्टिलेज भी मौजूद है, बोन भी मौजूद है। पढ़ेंगे, डिस्कस करेंगे कैसे ये एयर को ह्यूमिडिफाई करता है, फिल्टर करता है। एयर जब अंदर एंटर करती है तो डस्ट के पार्टिकल्स को जो हेयर्स होते हैं वो रोक के रखते हैं। उसके बाद अंदर की तरफ पहुंचेंगे तो म्यूकस होता है। आपने देखा होगा कभी कभार, आ, देखा क्या होगा, बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो नाक में उंगली डाल करके कुछ बाहर निकाल के रख देते हैं। वो क्या है, वो कैसे बना, एक्चुअल वो स्थिति क्या है, बहुत ही अजीबोगरीब बातें हैं, पर समझना तो होगा ना। जीरो लेवल से स्टार्ट कर रहे हैं, बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं, तो समझने वाली बात है, एक एक बात पॉइंट ऑफ व्यू पे करके चलेंगे। ब्रीदिंग फिजियोलॉजी भी पढ़ानी है, बिल्कुल मैं RESPIRATORY SYSTEM पूरा कंप्लीट डिस्कस करूंगा साक्षी, डोंट वरी रहिए। पूरा RESPIRATORY SYSTEM आपके टिप्स पे नहीं हो जाए तो बात कहना। आज के लेक्चर में जो मैंने छोटी छोटी बातें कही आपको समझ में आई कि नहीं आई? अगर आ गई है तो हार्ट साइन जरूर भेजिएगा, सारे के सारे अगर हार्ट साइन जरूर भेजिएगा अगर आज की कही हुई बात आपको समझ में आ गई तो। खेमराज, विद प्रकाश, सपना, ओके जी। हाइलिन कार्टिलेज सपना मैं आपको डिस्कस करूंगा आने वाली क्लासेस के अंदर हाइलिन कार्टिलेज के बारे में, ठीक है जी। <laughs> ओके जी अशोक, इसका मतलब आपके हार्ट साइन मुझे मिल रहे हैं, इसका मतलब बिल्कुल डेफिनेटली आपको सारी बातें समझ में आ रही है। तो प्रॉमिस करेंगे कि शेयर करेंगे आप, बिल्कुल ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के अंदर शेयर करेंगे ताकि सपना आई बात समझ में। जो बच्चे हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, एक टीम के साथ काम करना चाहते हैं, तो वो Telegram का लिंक दिया हुआ है नीचे, आप लोग हमसे जुड़ सकते हैं। आपके all time favourite Bhavya madam आपके लिए क्लासेस ले रही है इम्यून सिस्टम की। मैं आपके लिए दो सिस्टम अभी चला के रखे हैं, RESPIRATORY SYSTEM अभी स्टार्ट किया आज, और इवनिंग के अंदर नर्वस सिस्टम की क्लास रहती है, ठीक है जी। आशु, दिलकेश, बिल्कुल सबके हार्ट साइन मुझे मिल चुके हैं। लाइक्स की संख्या में कमी ना हो, 31 लाइक्स है, 40 क्रॉस तो होने चाहिए आज। ओके जी, इंट्रोडक्शन है, 40 मान के चलेंगे, आने वाली क्लासेस में तो 100 भी करवाएंगे आपसे। सर डिसेक्ट कब करवाएं? हाँ बिल्कुल शाम को होगी नर्वस सिस्टम की क्लास। शेड्यूल हो सकता है कि मुझे एक्सटेंड करना पड़े, बट कोई बात नहीं, आप लोग एडजस्ट करेंगे आप, ठीक है। <laughs> ओके जी बिल्कुल, ऑल टाइम फेवरेट आपकी भव्या मैडम, और मैं तो आपके साथ जुड़ा हुआ हुई, और भी बहुत सारी फैकल्टीज हैं जो कमिंग सून में है आपके साथ, एक से बढ़कर एक फैकल्टीज आपके सामने जल्द से जल्द होगी जी।
ठीक है जी। एक्सीडेंट के केस में आपने क्या लिखा? एक्सीडेंट की स्पेलिंग सही लिखो राकेश पहले तो। और चोट लगने पर वाटर पीने के लिए क्यों बोला जाता है? सुनिए बात को, अच्छा क्वेश्चन है। एक्सीडेंट, एक्सीडेंट जब होता है तो वाटर लॉस होता है। वाटर लॉस का मतलब क्या है? फ्लूइड लॉस हो रहा है। वाटर, ब्लड लॉस का मतलब क्या है? ब्लड में प्लाज्मा भी है, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट सब कुछ है। अगर वो लॉस हो रहा है तो बॉडी के अंदर डिहाइड्रेट, डिहाइड्रेशन हो सकता है, हाइपोवोलीमिया हो सकता है। तो उसी टाइम पे पेशेंट को तुरंत ड्रिप लगा दी जाती है। आपने देखा होगा ड्रिप लगा दी जाती है, या फिर उसको तुरंत पानी पीने के लिए बोला जाता है, भैया पानी पिलाओ फटाफट, ताकि ब्लड बॉडी के अंदर डिहाइड्रेशन कंडीशन ना आ जाए। ठीक है जी। और भी बहुत सारी बातें हैं एक्सीडेंट के केस में, तो बहुत सारी चीजें हो सकती है, अपन पढ़ेंगे आने वाली क्लासेस में। वेरी नाइस, ओके जी, आपका कॉम्प्लीमेंट हमें मिला, that's very good. Sir circulatory system करवाना है, बिल्कुल बिल्कुल मैं सर्कुलेटरी सिस्टम डेफिनेटली लूंगा ना, ब्लड भी लेंगे, सर्कुलेटरी सिस्टम भी लेंगे, कार्डियोवैस्कुलर तो बहुत one of my favourite topic यार, डेफिनेटली लेंगे अपन। ओके ठीक है, आने वाली क्लासेस में मिलते हैं अपन। शाम को भी नर्वस सिस्टम की बेहतरीन क्लास होने वाली है, एक से बढ़कर एक नई सी नई बातें आपको मैं बताने वाला हूं। पीछे की क्लासेस में मैंने डिस्कस किया है, तो अब जो आने वाली क्लासेस होगी बहुत ही जबरदस्त होने वाली है। तो आपसे एक प्रॉमिस मांगा था मैंने, 40 लाइक्स क्रॉस होने चाहिए, इतने तो करवा दीजिए आप, और ज्यादा से ज्यादा शेयर होना चाहिए। जो बच्चे कोचिंग कॉलेज तक नहीं पहुंच सकते वो यहां तो पहुंचे कम से कम। कांच कभी नहीं बनना, हीरा हमेशा बन के रहना है जो अंधेरे में भी चमक सकता है, इस बात का खास ख्याल रखेंगे। और आप मेरे वो हीरा हैं जो कभी भी चमकोगे तो याद भी रखोगे कि सर हमने ANATOMY WALE GURUJI से ANATOMY पढ़ी है। ठीक है जी, खेमराज, आशु, ओके जी। चलिए बच्चा लोग, टेक केयर, मिलते हैं शाम को फिर नर्वस सिस्टम की एक बेहतरीन क्लास के साथ। सारे मौजूद रहेंगे, और जो बच्चे Telegram पे नहीं है वो Telegram पे जुड़े भाई।